मद्रप्रदेश की खंडवा में एक अनोखी बारात निकली जहां घोड़ी पर सवार होकर दो दुलहनी हातों में तलवार थामे बारात लेकर निकली तो यह द्रश दीक कराम लोग हैरान हो गए दरसल आपने अभी तक महिलाओं को कार मोटर साइकल चलाते देखा होगा लेकिन बेटियां यदि घोड़े की सवारी करे तो जरूर लोगों की नजर ठहर जाती है खनवा में पाटिदार समाज के लिए है कोई नई बात नहीं यह उनकी परंपरा का हिस्सा है लेकिन आम लोगों के लिए जरूर यह बात नहीं है खनवा में साक्षी और श्रश्टी पाटिदार कल जब दूलो की तरह हातों में तलवार ठामे घोड़ी पर सवार होकर अपने बारात लेकर निकली तो यह द्रश लोगों के लिए अजूबा हो गया आम लोगों ने लड़कियों को सिर्फ फिल्मों में ही घोड़े की सवारी करते देखा है चाहे वो पदमावत हो या मनी करने का इसलिए खनवा जैसे कजबा इमान सिक्ता के शहर के लिए यह द्रश कुछ अलगता है रागीर यह द्रश देखते ही रुप गये लेकिन बारातियों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था साक्षी और स्रश्टी भी इस खोड़सावारी का भरपूर आनंद लेते दिखी वे घोड़ी बैक कर हातों में तलवार थामे नाचती रही और इधर साथ चल रहे बाराती भी जूम कर नाच रहे वहीं स्रश्टी और साक्षी के चाचा ने बताया कि कल हमारे परिवार में दो बेटियों की शादी हुई जिसमें साक्षी जिसकी शादी आनंद पार्टिदार से हुई है और दूसरी स्रश्टी जिसकी शशांक पार्टिदार से शादी हुई है दोनों लड़कियों का प्रोसेशन निकाला गया तो हमारे लिए तो कुछ नया नहीं था लेकिन लोगों के लिए थोड़ा कोतूहल का विशे बन गया था खंडवा से अहमत सिद्धिकी की रिपोर्ट